हेलो एवरीवन, तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं समांतर श्रेणियाँ, जिसे ARITHMETIC PROGRESSION भी कहते हैं। तो हम लोग समझेंगे इसको एक बहुत ही आसान से एग्जांपल की मदद से। फॉर एग्जांपल मेरे पास में यहाँ पे कुछ नंबर्स दिया हुआ है इस तरीके से, इसी तरीके से एक दूसरा नंबर्स भी दिया हुआ है टू फोर एट सिक्सटीन इस तरीके से। यहाँ पे हम लोग क्या देख रहे हैं, जब फर्स्ट वाले को देखें हम लोग तो यहाँ पर ये जो अगला नंबर है हमारा वो पिछले नंबर से दो ज़्यादा है, फिर उसके अगला भी पिछले नंबर से दो ज़्यादा है और उसके अगला नंबर भी पिछले नंबर से दो ज़्यादा है। जबकि नीचे में अगर हम लोग देखें तो आगे का एक नंबर पीछे वाले नंबर से दो गुना ज़्यादा है, इंटू टू है, सेम इसी तरीके से करते हुए आगे बढ़ा जा रहा है। तो यहाँ पे हम लोग क्या देख रहे हैं कि ऊपर वाले में यहाँ पर एक फिक्स नंबर जो है कि वो कि ऐड होते हुए उसको आगे बढ़ा रहा है, जबकि नीचे वाले में एक फिक्स नंबर से मल्टीप्लिकेशन होकर वो आगे बढ़ रहा है। तो जब भी कोई नंबर अगर हमारे पास कुछ नंबर्स दिया रहे जहाँ पर क्या देख रहे हैं कि एक फिक्स नंबर जो है हर एक आगे आने वाले एक टर्म में पीछे वाले से एक खास नंबर जो है वो जुड़ा हुआ रहे, तो उसको हम लोग AP कहते हैं। इसका एग्जाम्पल और भी देख लेते हैं। जैसे पहला वाला AP हो गया हमारा, जहाँ पर अंतर जो है वो सेम होना चाहिए। वैसे ही अगर हम लोग यहाँ पर ले लें फॉर एग्जांपल फिफ्टीन ट्वेल्व नाइन सिक्स इस तरीके से। यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि फिफ्टीन में कुछ जुड़ रहा है, क्या जुड़ रहा है, माइनस थ्री। वैसे ही ट्वेल्व में नाइन, ट्वेल्व से नाइन की तरफ जाएंगे तो माइनस थ्री और अगेन माइनस थ्री ऐड हो रहा है। तो यहाँ पर एक फिक्स नंबर जो है वो ऐड होते चला जा रहा है, मतलब सब्ट्रैक्ट घटते चला जा रहा है, लेकिन यहाँ पर अंतर जो है वो सेम है, तीन तीन का ही गैप चल रहा है। तो ये भी एक AP का ही एग्जाम्पल है। वैसे ही अगर हम यहाँ पे मान लें तो minus one comma minus one comma minus one, तो ये क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर भी जो अंतर है वो ज़ीरो का चल रहा है, तो ये भी एक AP हो गया। तो AP क्या होता है या समांतर श्रेणियाँ क्या होता है, जब हमारे पास में यहाँ पर आने वाला जो आगे का टर्म है, जो पद है, वो पीछे वाले से उसके बीच में कुछ एक फिक्स अंतर हो, ठीक है। वो फिक्स अंतर जो है वो पॉजिटिव भी हो सकता है, धनात्मक भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, मतलब माइनस वाला, और यहाँ पर ज़ीरो भी हो सकता है। तो इन सारे तरीके के एग्जाम्पल को हम लोग AP कहते हैं, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे बात करने वाले AP का व्यापक रूप, जिसको जनरल फॉर्म कहते हैं, जनरल फॉर्म। तो हमारे पास में क्या हम लोग देखें, चलिए एक एग्जांपल लेते हैं और इसकी मदद से समझते हैं इस बात को। जैसे हमारे पास मान लेते हैं कि एक AP दिया हुआ है दो चार छः आठ दस, सेम। यहाँ पर जो दो है इसको हम लोग कहते हैं प्रथम पद, फर्स्ट टर्म, इसको हम लोग ए से दिखाते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो अंतर चल रहा है हमारा, इसको हम लोग, ये जो अंतर चल रहा है इसको हम लोग डी से दिखाते हैं, इसको बोलते हैं हम लोग कॉमन डिफरेंस, या हिंदी में इसी को कहा जाता है सार्वंतर, कॉमन डिफरेंस या फिर सार्वंतर कहते हैं। इसको हम लोग किस चीज़ से दिखा रहे हैं, डी से डिनोट किए जा रहे हैं। इस डी को निकालने का तरीका क्या है कि हर एक आगे आने वाले टर्म को पीछे वाले से घटा देते हैं। जैसे फोर में से टू घटा देंगे तो हमारा दो आ गया। अगर वैसे ही छः में से चार घटाए तो भी हम लोग इस चीज़ को दिखा सकते हैं। तो चलिए मान लेते हैं कि मेरे पास में एक दिया हुआ है AP है, जिसका फर्स्ट टर्म जो है, मान लेते हैं कुछ भी एग्जांपल ले लेते हैं थर्टीन। वहीं पर डी जो है हमारा, इसको कुछ भी क्या ले लें हम लोग, टू ही ले लेते हैं, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं यहाँ से कि सबसे पहले प्रथम पद पता करते हैं AP में। ए वन हम लोग ए वन से दिखा रहे हैं, तो ए वन तो ए ही होने वाला है, थर्टीन ही। ए टू क्या होगा, तो ए टू पता करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा कि इस ए में डी को जोड़ना पड़ेगा। समझ में आ रहा है बात? जैसे अगर हम इस AP को लिखें तो तेरह है, अगला टर्म के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे डी जो है दो का अंतर चल रहा है, तो इसका ठीक अगला टर्म क्या होगा, इसमें अगर टू हम ऐड कर देंगे तो टू हम किसमें ऐड कर रहे हैं, थर्टीन में। तो यहाँ पर जो थर्टीन है वो हमारा ए हो गया और टू जो है वो डी हो गया। तो थर्टीन में टू को ऐड करेंगे तो हमारा अगला टर्म मिल गया पंद्रह। इसी तरीके से तीसरा पद पता करना तो उसको ए थ्री से हम दिखा रहे हैं। तो इसके लिए अब क्या करना पड़ेगा, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, तो हम लोग क्या करेंगे, इसके लिए जो भी हमारा टर्म मिल गया था अगला पंद्रह, उसमें हम लोग क्या करेंगे, जिसको हम लोग क्या कहेंगे ए टू, तो ए टू में हम लोग डी को जोड़ देंगे, मतलब पंद्रह में दो को जोड़ देंगे तो ये हमारा क्या मिल जाएगा सत्रह। क्या हम ए टू को ये लिख सकते हैं, ए टू क्या था, ए प्लस डी और फिर प्लस डी है, तो ये ए प्लस टू डी हो गया। कोई दिक्कत इस बात से? तो इसका मतलब क्या है कि प्रथम पद को अगर हम लिख लें और उसमें ये जो सार्वंतर है, कॉमन डिफरेंस है, इसको दो से गुना करके यहाँ डाल दें तो हमारा क्या मिल जाएगा, तीसरा टर्म मिल जाएगा, तीसरा पद मिल जाएगा। हम लोग यहाँ पे क्या करें कि प्रथम पद की मदद से ही, फर्स्ट टर्म की मदद से ही सारे टर्म्स को पता करेंगे। वैसे अगर ए फोर लिखे तो ए फोर के लिए क्या लिखना पड़ेगा, A plus A three plus D. तो ए थ्री प्लस डी मतलब इससे ठीक पहले वाला एक पद है उसमें डी जोड़ देंगे हम, तो ये कितना आ जाएगा उन्नीस। इसी को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, ए थ्री को हम लोगों ने क्या लिखा था, ए प्लस टू डी और प्लस डी, ये ए प्लस थ्री डी हो गया, ठीक है। तो अगर यहाँ पर हम लोग मान डालें तो ए हमारा तेरह था, तीन डी मतलब तीन गुने दो, ये भी उन्नीस आ गया हमारा। ये समझ में आ रहा होगा। तो हम लोगों ने क्या देखा कि ए फोर को क्या लिख सकते हैं हम, ए थ्री प्लस डी। अगर हम यहाँ से चाहें कि किसी भी टर्म को पता कर ले, एक AP के किसी भी टर्म को अगर हम यहाँ से पता करना चाहें तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे क्या देख रहे हैं, अगर हम लोग को ए फोर पता करना था तो हम लोगों ने क्या लिखा, ए प्लस थ्री डी। ये समझ में आ रहा है, ए प्लस थ्री डी। अगर हमारे सामने फर्स्ट टर्म और डी दिया रहे तो, तो वैसे ही अगर हम nth पद पता करना चाहें, nth मतलब एनवा, कोई भी पद दस बीस पच्चीस तीस कुछ भी नहीं, कुछ भी पद हो तो उसको हम एन से यहाँ पर दर्शा रहे हैं, डिनोट कर रहे हैं। तो इसको लिख सकते हैं ए प्लस, जब यहाँ फोर्थ टर्म था तो यहाँ पे थ्री लिख रहे थे हम, अगर हम यहाँ पे nth term है तो इसके लिए क्या लिखना पड़ेगा यहाँ पे n minus one into D. ये हमारा आता है जनरल फॉर्म, व्यापक रूप, किसी भी AP के किसी भी टर्म को, किसी भी पद को पता करने के लिए। ठीक है, तो एक बार फिर से अगर हम लोग डिनोट करना चाहें तो अगर फिर से लिखते हैं, जैसे मान लेते हैं हमारे पास में A one, A two, A three इस तरीके से करके एक AP अगर चल रहा हो, ठीक है, तो इसका फर्स्ट टर्म को ए या ए वन कह रहे हैं हम लोग, ये ए ही होता है। और अगर यहाँ पे अंतर डी का चल रहा हो तो फर्स्ट टर्म पहला पद हो जाएगा वो ए ही हो जाएगा, दूसरा पद हो जाएगा ए प्लस डी, तीसरा पद हो जाएगा ए प्लस टू डी, चौथा पद हो जाएगा ए प्लस थ्री डी, और ऐसे ही एनवा पद जो हो जाएगा हमारा nth term जो हो जाएगा, nth term वो हो जाएगा A N is equal to A plus N minus one into D. I hope कि ये समझ में आ रहा हो कि किस तरीके से ये टर्म हम लोग निकाल सक रहे हैं। ठीक है, तो ये हो गया किसी भी पद को AP में पता करने का तरीका। अच्छा, हमारे सामने अगर कोई दिया रहे एग्जाम्पल और पूछे कि क्या ये AP है कि नहीं है, तो हम किस तरीके से पता करेंगे। तो इसको पता करने का तरीका है, जैसे मान लेते हैं हमारे पास में कोई भी एक AP है, इसको जनरल रूप में देख रहे हैं हम लोग, जनरल फॉर्म में, तो हम लोग को पता करना कि AP है कि नहीं, तो कैसे चेक करेंगे हम लोग, तो किसी भी दो पद को ले लेंगे और आगे वाले पद में पीछे वाले पद को घटा देंगे, टर्म को घटा देंगे, तो कुछ नंबर आएगा हमारा। ठीक है, अगर ये नंबर सेम आ गया आपस में तो हम कहेंगे कि ये एक AP है, अगर सेम नहीं आया तो ये एक AP नहीं है। फॉर एग्जाम्पल हमारे सामने मान लेते हैं कि कोई भी एक नंबर दिया था 0.4, 0.8, 1.2, बहुत ही सिंपल सिंपल से एग्जाम्पल ले रहे हैं हम लोग। तो यहाँ पर अगर हम लोग लिखे A two minus A one, मतलब zero point eight minus zero point four, घटाने पर 0.4 आएगा। वैसे ही अगर हम लोग लिख ले A three minus A two, तो ये जाएगा हमारा क्या, A three one point two minus zero point eight, मतलब 0.4 आ जाएगा। वैसे ही अगर हम लोग लिख ले A four minus A three, तो ए फोर हमारा दिया हुआ है one point six minus one point two, ये भी 0.4 आ गया। अब चूंकि ये सब आपस में बराबर है तो हम कहेंगे कि एक AP है, और अगर ये आपस में बराबर नहीं होता तो हम कहते हैं कि एक AP नहीं है। चलिए अब आगे हम लोग देखते हैं यहाँ पर कि AP में हमारा जो था, अगर इनके सारे टर्म्स को जोड़े, जिसको हम लोग सीरीज़ कहेंगे, तो इसका जोड़ जो होगा, मान लेते हैं हम nth पद तक, पद तक जोड़ना चाह रहे हो, nth term तक जोड़ना चाह रहे हो, तो इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है।
तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं और देखते हैं डेरिवेशन को कि इन सब के जोड़ को हम लोग इन सब के सम को कैसे पता करेंगे, जिसको कि हम लोग एस एन से दर्शाते हैं। यहाँ पे एस मतलब सम होता है, जोड़, एन मतलब nth पद तक, मतलब एन टर्म तक सम जो होगा वो क्या होगा। तो सिंपली अगर हम लोग लिखें सम को, एस एन को, तो क्या होगा, ये A one plus A two plus A three, इसको इस तरीके से दर्शा सक, शो कर सकते हैं हम लोग। ये एन टर्म तक जा रहा है हमारा, ठीक है। अगर हम लोग ए को लिखे ए वन, ये तो ए ही हो गया, ए टू क्या हो गया, A plus D, A three, इन सबको हम लोग इस तरीके से लिखते चले जा रहे हैं, ए प्लस टू डी, वैसे ही ए फोर क्या हो गया हमारा, ए प्लस थ्री डी, और ऐसे ही अगर हम लोग बढ़ते चले जाएं तो हम लोग ए एन को क्या लिख सकते हैं, ए एन को लिख सकते हैं A plus N minus one into D. हम लोगों ने इस फॉर्मूला को डेराइव किया था अभी जस्ट पहले। अगर इसी को हम लोग रिवर्स करके लिखे, रिवर्सिंग the digits, अगर हम ये सारा जो भी टर्म्स है इन सबको अगर रिवर्स डायरेक्शन में लिखे, उल्टा करके लिखे, तो क्या लिख सकते हैं, एस एन को हम लोग लिख सकते हैं A plus N minus one into D. ठीक, इसके बाद का एक जो टर्म होगा हमारा वो क्या हो जाएगा, A plus N minus two into D. चूंकि ये एन टर्म था तो यहाँ पे एन माइनस वन किए थे, ये हमारा पीछे से दूसरा टर्म है, ठीक है, तो एन माइनस वन टर्म है, ये A N minus one term है, तो इसको लिख सकते हैं ए प्लस, फॉर्मूला क्या होता है N minus one into D, यहाँ एन के जगह ही एन माइनस वन है और माइनस वन इंटू डी, ये हो जाएगा A plus N minus two into D. इसी तरीके से अगर हम लोग आगे बढ़ते चले जाएंगे और जाते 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 लास्ट में अगर हम लोग सेकेंड लास्ट टर्म को देखेंगे पीछे से, तो ये बन जाएगा ए प्लस डी, और ठीक उसके बाद वाला टर्म जो हमारा होगा वो हो जाएगा ए। ठीक है, I hope यहाँ तक समझ में आ रहा होगा हम लोगों ने क्या किया। अब हम लोग क्या करते हैं कि इन दोनों को जोड़ देते हैं। ये क्या था, ये आगे से हम लोगों ने पीछे तक बढ़ा और ये पीछे से हम लोगों ने आगे तक बढ़ा। अब इन दोनों को अगर हम लोग सम कर दें, इन दोनों को अगर हम लोग जोड़ दें, तो हम लोग को क्या मिलेगा, two S N, S N और एस एन जुड़ जाएगा दोनों, तो टू एस एन, और साथ में हम लोग को क्या मिलेगा, तो हम लोगों ने वहाँ पे देखा कि इसका पहला टर्म जो है ए है और इसका जो पहला टर्म है हमारा वो ये है। तो यहाँ पर अगर इन दोनों को हम लोग सम करेंगे तो A plus A two A plus N minus one into D, तो two A plus N minus one into D.
ऐसे ही अगर हम लोग यहाँ पर देखें इस वाले टर्म को इस वाले टर्म से जोड़ेंगे तो यहाँ पर फिर से इसको देख लेते हैं क्या होगा ये। तो ये a है और ये a है, टू ए हो गया प्लस यहाँ पर d है और यहाँ पर n माइनस टू डी है, जोड़ के देख लेते हैं ये क्या बनेगा। अगर इसको ब्रैकेट को खोले तो ये d जो है वो दोनों से गुना होगा, n से भी और टू से भी, तो ये बनेगा n d minus two d plus d is equal to two a plus यहाँ पर एन डी ठीक है और यहाँ पर माइनस टू प्लस वन मतलब माइनस वन इंटू डी तो माइनस डी, अगर इस डी को कॉमन ले लें यहाँ से तो ये क्या बन जाएगा हमारा two a plus n minus one into d. तो ये चीज़ हम लोग यहाँ पर फिर डाल देंगे तो हम लोग को फिर से two a plus n minus one into d. अब इस तरीके से हम लोग ने क्या देखा कि सेकेंड टर्म को जोड़े जब आगे और पीछे से तो सेम आया, ऐसे थर्ड टर्म को जोड़ने पे फोर्थ टर्म को जोड़ने पे भी सेम आएगा और ये कहाँ तक जाएगा, n terms तक जाएगा, टू ए प्लस सॉरी तो n terms तक ये जाएगा two a plus n minus one into d. तो इसको अगर हम लोग, अगर ये एन बार जुड़ रहा है, जैसे मान लेते हैं कि हमको two plus two plus two तीन बार जुड़ना है, तो इसको ऐसा ना लिख के हम लोग क्या लिख सकते हैं, टू इंटू थ्री है ना, मान लेते हैं फिर जैसे फाइव इंटू फाइव है, सॉरी फाइव प्लस फाइव है, तो इसको लिख सकते हैं टू इंटू फाइव, मतलब जितना बार रिपीट हो रहा है उतना से उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं एक टर्म को लिख के। तो अगर ये एन बार रिपीट हो रहा है तो इसको n into two a plus n minus one into d लिख सकते हैं। अब अगर ये टू इधर इंटू में उधर जाएगा तो डिवाइड में, तो S n is equal to n by two two a plus n minus one into d. हम लोगों ने यहाँ से एस एन का फॉर्मूला जो है वो डेराइव कर लिया। I hope कि ये समझ में आया हो, ठीक है। अब इसी को हम लोग एक और तरीके से लिख सकते हैं। S n is equal to हम लोगों ने क्या लिखा, n by two two a plus n minus one into d. तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं इसको S n is equal to n by two two a मतलब a plus a plus n minus one into d. तो S n is equal to हो जाएगा n by two a plus ये पूरा जो है a plus n minus one into d, इसी को तो ए एन कहते हैं हम लोग, तो ये ए एन हो गया, ठीक है। इस ये ए एन जो है हमारा है, ठीक है। अगर AP जो हमारा है, AP दो प्रकार का होता है, एक होता है फाइनाइट परिमित और एक होता है अपरिमित इनफाइनाइट। ये फाइनाइट और इनफाइनाइट क्या होता है, अगर AP में मान लेते हैं गिन के हमारे पास टर्म्स पता हो कितना हो तो उसको हम लोग परिमित कहते हैं या फाइनाइट AP कहते हैं। और अगर एक AP जो हमारा है वो चलते ही चला जा रहा है, ठीक है, उसको हम लोग इनफाइनाइट कहते हैं। तो अगर मेरे पास फाइनाइट AP है तो इसका ए एन को हम लोग एल कहते हैं, जो कि लास्ट टर्म या अंतिम पद हो गया, तो इसको लिख सकते हैं ए प्लस एल। और यहाँ से एस एन को हम लोग इस तरीके से भी लिख सकते हैं।
तो हम लोगों ने यहाँ से complete AP का जो बेसिक्स था उसको समझा। हम लोगों ने समझा AP का मतलब क्या होता है, AP के किसी भी पद को कैसे, किसी भी टर्म को कैसे पता कर सकते हो, और साथ में अगर हमारा AP के फॉर्म में एक सीरीज़ दिया हो तो उसके सारे टर्म्स का जोड़ जो होगा, जिसको एस एन से हम लोग दिखला रहे हैं, उसको कैसे पता कर सकते हैं। आई होप कि यहाँ तक वीडियो समझ में आया हो, और अगर कोई दिक्कत हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएं। तब तक के लिए मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें।